नमस्कार दोस्तों, Astro Gyan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कपड़े से वशीकरण कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आप चाहते हैं किसी इंसान का वशीकरण करना कपड़े के द्वारा, तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों कपड़े से वशीकरण, कपड़े से वशीकरण करना बहुत ही आसान है। क्या आप अपने प्यार को अपने वश में करना चाहते हैं? क्या आप किसी के ऊपर वशीकरण करना चाहते हैं और उस इंसान से अपने मनचाहा काम करवाना चाहते हैं या मनचाहा प्यार पाना चाहते हैं? तो दोस्तों कपड़े से वशीकरण आप किसी भी लड़की का, लड़के का, किसी शादीशुदा का, किसी कुंवारे का कर सकते हैं। वशीकरण करने की रीत हमारे यहाँ प्राचीन काल से चली आ रही है। बहुत पुराने ज़माने से ही अगर कोई किसी को वश में करना चाहता था तो वह कोई अभिचार करता था। यह ज़माना था वैदिक काल का और उसके बाद पौराणिक काल का आगमन हुआ जब यह प्रथा बौद्धिक काल तक बदलती गई और तंत्र विद्याओं में प्रचलित होती चली। तो दोस्तों सामग्री क्या चाहिए आपको कपड़े से वशीकरण करने के लिए? सबसे पहले जिसको वश में करना है उसका कोई पहना हुआ कपड़ा। वशीकरण करने के लिए आपके पास दो नींबू और थोड़ा सा शहद होना चाहिए। अब आपको दोस्तों क्या करना है, वशीकरण करने की विधि है। इस विधि को शनिवार या अमावस्या के दिन ही करना है। सबसे पहले शनिवार के दिन आपको स्नान करके शिव के मंदिर में शिवलिंग पर कच्चा दूध चढ़ाकर आना है। फिर किसी सुनसान जगह पर जाकर नींबू पर उस इंसान का नाम लिखना है सिंदूर से जिसको वश में करना चाहते हैं, और दूसरे नींबू पर अपना नाम लिखना है। फिर दोनों नींबू को उस कपड़े में लपेट देना है। उसके बाद आपको मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना है, बड़ी ही सावधानी से करना है जो आपको मंत्र बताया जाएगा। उसके बाद दोस्तों नींबू पर उस इंसान का नाम लिखा था, उस नींबू को काट कर रस निकाल कर आपको रस में शहद मिलाकर उसको पी लेना है। उसी इंसान के सामने जाकर आपको फिर से मंत्र का सात बार जाप करना है मन ही मन में। ऐसा करने से वशीकरण हो जाएगा। तो दोस्तों मंत्र बहुत शक्तिशाली है, तो मंत्र की जानकारी के लिए आप हमारे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था कपड़े से वशीकरण। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्द मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।